बढ़े हो और केक ना कटे तो मज़ा ही नहीं आता और जब भी हम केक कट करते हैं तो थोड़ा केक बच ही जाता है तो आज मैंने लेफट ओवर केक से milk shake रेडी कर लिया और डाला क्या एक गिलास चिल्ड मिल्क, लेफट ओवर केक, टू टीजपून शूगर, चोकलेट आइसक्रीम और चोकलेट सिरप और बन गया शेक, और इस शेक को आप कभी भी रेडी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ज्यादा कुछ चाही ही नहीं, और शेक इतना थिक बनता है कि बस आपको मज़ा ही आ जाएगा, मैंने भी इसे फर्स टाइम ट्राय किया, and really it's awesome, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने लेफ् जबे केक का सारा ही शेक बना दिया, फटाफट से ही शेक बनाओ, and enjoy the moment, और हाँ, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, so that नई नई रेसिपीज में आपके साथ शेयर कर सकूँ